आप सबी का सौगत है संसकार कोचिंग एकेडमी की ओंलाइन कलासों में तो दोस्तो आज हम पढ़ेंगे अपने मेत का सिलेबस क्या रहेगा 2022 के लिए तो आज हम पढ़ेंगे 2022 का सिलेबस क्या है आपका पहले आपको जो आप यदि आप नया पठेगरम सुरू करना चाहते हो तो आपको आपका टारगेट पता होना चाहिए कि आपके पास टारगेट क्या रहेगा तो भाई सुरू करते हैं तो आपके पास कितनी यूनिट है भाई, आपके पास पहले तो यह साथ यूनिट रहेगी, साथ यूनिट कौन कौन सी रहेगी आपकी, साथ यूनिट रहेगी वास्ट जुक सिंख्या, बीजगणित, जामिती, नित्य सांख जामिती, तिरकोण मिती, छेतर मिती और सांखी की यहूं प्रायक्ता यह आपके साथ यूनिट है इन साथ यूनिटों को आपके चेप्टर कितने बनाएं बाई 15 चेप्टर बनाएं आपके इन साथ यूनिटों को मिलाकर आपके कितने चेप्टर बनाएं 15 चेप्टर बनाएं तो अब परते हैं कि कौन सी हमारे पास कौन सी पर आठे बात करें तो आपकी 20 गंईत अगली उनिट के आपकी 20 गंईत हैं और 20 गंईत सबसे ज्यादा नमर किये वाई 18 अधारा के 20 गंईत और इसमें चेप्टर कितने रहेंगे आपके पास ये चार चेप्टर रहेंगे कौन-कौन से है भई दूसरा चेप्टर रहेगा बहुपदगा तीन नमर का और दो चरो वाले रेकिक समीकन युग मा रहेंगे आपके पास चैन नमर के आपकी ये चार चेप्टर मिलकर आपकी बीज गनित की यूनिट बनाएंगे जो कि आपकी कितने नमर की रहेगी भाई 18 नमर की रहेगी तो जिसको अच्छे नमर लाना है वो 18 नमर तो पहले cover कर ले आगे की बात करूँ में तो आपकी जयामिती रहेगी क्या रहेगी भाई जैमिती और जैमिती कितने नमर के आपके पंदरा नमर के जैमिती है और इसमें कितने परसनावले आपके कितने चेप्टर भाई तीन चेप्टर है जो कि छटा चटी परसनावले तिरबुझ की रहेगी वो आपके चार नमर की रहेगी भाई ठीक है और वो आपका कितना नमर का रहेगा भाई 6 नमर का रहेगा तो यह तीन यूनिट मिलकर आपके कितने नमर पक्खे करेंगे भाई 15 नमर पक्खे करेंगे आगे बात करूं में अगले यूनिट की तो आपके छोती यूनिट रहेगी निर्देशांग जामिती और निर्देशांग तो आपके बोर्ड पेपर के लिए फक्के हो गए भाई, इसकी टेंशन तो आप छोड़ दो, आगे बात करूं में, तो आगे आपके तिर्कौन मिती रहीगी, वो आपके बारा नमर की रहीगी, यानि बाउपद, यानि बीजविनित के बाद सबसे जैदा नमर किसके है भाई इसके और ये सांकी की, पंदरा नमर की, तो आपको ये तीन यूनिट तो आने चाहिए भाई, तो आपके तिर्कौन मिती कितने नमर की रहीगी, बारा नमर की, और तिर्कौन मिती में कितने चेप्टर आपके पास, दो चेप्टर है, आठवा और नौवा, आठवे आँगे नमर का रहेगा भाई और आपका नौवाच चैप्टर चार नमर का रहेगा आगे मैं बात करूं तो हमारी है छेतर मेती यानि छेतर फल निकालना वुरित का बिलन का गोले का, तो भई, वो कितने नम्र का रहेगा? दस नम्र का चेप्टर रहेगा आपके पास, और इस में आपके पास चेप्टर कौन कौन से भई? 12 और 13 यानि वरित्षे समन्दित 6 तरफर कितने नम्र के हैंगे भई? 4 नम्र के, और प्रिश्ट ये यह हूँ प्रैक्ता यह दो आपके पास मिलकर यह दो चेप्टर आपके पास मिलकर पंदरा नमर बनाएंगे तो इस चेप्टर में इस यूनिट में आपके पास दो चेप्टर भाई चोगदा और पंदरा चोगदा संखी की वो ग्यारा नमर करेगा आपके पास और प्रैक्ता प्रेक का कितने नमर करेगा भई चार्ड नमर का तो ये आपके 80 नमर हो गए भई तो येदि आप बोड़ तो आपके पास भई ये सारी परसनाल कितने नमर की हो गई 80 नमर की हो गई यानि येदि आप येदि आप ये सेलिबस कवर कर लेते हो यदि कक्सा 10 में हो आप और ये सिलिबस की कवर कर लेते हो तो आपके पास कितने नमर आ जाएंगे भाई 80 नमर आ जाएंगे और 20 नमर आपके बेज़े जाते हैं भाई कितने नमर बेज़े जाते हैं 20 नमर आपको स्कुल वाले बेज़ेंगे और यदी आपके वल पास होना चाहते हो भाई यदी आपके वल पास होना चाहते हो तो बीस नमर तो इसकुल वाले बेज रहे हैं ठीक है और आपको कितने नमर लेकर रहना है भाई यह रापंदरा नमर यानि यह चेप्टर आपका जो आपके 8 वी यूनिट है जिसमें 2 चेप्टर है 14 और 15 संकी की और प्रेक्ता जिसमें संकी की 11 नमर की और प्रेक्ता 4 नमर की तो ये तो भाई अभी शेकरना शुरू कर दो ये दिये 2 यूनिट कर लिए और 20 नमर आपके बेज दिये तो आप पास तो यह इंपर हो जाओगे हेदी आपको हेदी आपको 50% से ज्यादा नमर लेकर आना है तो आप क्या करोगे भाई कौन-कौन छी यूनिट करोगे तो आप ये तो करना ही है आपको 11 और 4, 15 नमर तो कवर करना ही है भाई और क्या करोगे आप इसके साथ यह कर सकते हो भाई रच नहीं मैं आपको वही परसनावलिया बता रहा हूँ जो आप कर सकते हो आपके लेवल किये ठीक है जो पास होना चाहते है यह उनके लिए बात बता रहा हूँ तो यह 6 नमर कि यह कर सकता है भाई नमर होगे हमारे पास आगे मैं बात करूँ तो आप अब द दिस नमर हो गए आप पेपर में ले कर आ रहे हो वई सबस्क्राइब तो कितना नमर आगया भई आपके पास किते नमर आजाएंगे आपके पास बावन नमर आजाएंगे यानि आप पचास परसेंट से ज्यादा मास्क लाकर लेकर आ सकते हो और गनित में यदि आप ये लेकर आगए तो आपको फेल करने वाला कोई नहीं रहेगा भाई और जो बच्चे सोच रहे हैं भाई 90 अबाव गरू में तो उनके लिए तो खास रहे है कि आपको पूरा सेलेबस बढ़ना है ये जिया आपने सेलेबस कर लिया तो आपके 80 मीशे तो अमारे चैनल को ज़्यादे से ज़्यादा शेयर करो ज़नेवाद दोस्तों